Very very welcome to all. साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है, मोस्ट वेलकम है। यहाँ पे हम लोग UGC Net paper 1 की तैयारी अभी कर रहे हैं और पेपर 1 के unit, unit 9 people and environment, जन एवं पर्यावरण को हम लोग देख रहे हैं। और इसी कड़ी में आज हम लोग इसी यूनिट से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक और काफ़ी पॉपुलर टॉपिक प्रदूषण, Pollution के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो क्या होता है Pollution, क्या होता है प्रदूषण, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Pollution का मीनिंग होता है गंदा करना। Pollution का जो सामान्य सा अर्थ है गंदा करना या प्रदूषित करना। इसको आसान लफ्जों में ऐसे परिभाषित कर सकते हैं कि Pollution हवा, पानी और मिट्टी में, हवा, पानी और मिट्टी में केमिकल, फिजिकल या बायोलॉजिकल गुणों में होने वाला अनचाहा बदलाव है। यानी Pollution क्या है? हवा, पानी या मिट्टी में केमिकल, फिजिकल और बायोलॉजिकल गुणों में, हवा, पानी या मिट्टी में उनका जो गुण है, चाहे उसका केमिकल गुण हो, फिजिकल गुण हो या बायोलॉजिकल गुण हो, इन गुणों में परिवर्तन जब हो जाता है, वो परिवर्तन कौन है? अनवांटेड, अनचाहा, हम लोग नहीं चाह रहे हैं परिवर्तन, और उस तरह का परिवर्तन हो जाता है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? Pollution या प्रदूषण। Environment यानी पर्यावरण में दूषित पदार्थों के दाखिल हो जाने की वजह से नेचुरल बैलेंस में पैदा हुए दोष को ही Pollution कहते हैं। यानी पर्यावरण में जो सभी चीज़ों की एक निश्चित मात्रा होती है, उसी के आधार पर हमारा पर्यावरण टिका रहता है। तो जब उसमें कोई अनुवांछित पदार्थ या जिसको हम लोग नहीं चाहते हैं वो दाखिल हो जाती है, यानी उसमें मिल जाती है, तो नेचुरल जो बैलेंस है, संतुलन बिगड़ जाता है प्रकृति का। इसी असंतुलन को ही, इसी दोष को ही Pollution या प्रदूषण कहते हैं। यह Pollution जब हो जाता है या यह प्रदूषण जब हो जाता है, क्या होता है? ह्यूमन लाइफ यानी मनुष्य का जीवन, लिविंग ऑर्गन सभी सजीव और नेचुरल हेरिटेज और जो हमारा प्राकृतिक स्थल है के लिए बहुत नुकसानदायक होता है, बहुत नुकसानदायक होता है, जिसका हमारे जो जीव हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, पर सीधा प्रभाव पड़ता है, सीधा प्रभाव पड़ता है और वो कौन नकारात्मक विपरीत प्रभाव पड़ता है। प्रदूषण से मनुष्य, सभी जीव जंतु, नेचुरल जो विरासत है इसके लिए नुकसानदायक होता है और जीव जंतु पर इसका डायरेक्ट विपरीत प्रभाव पड़ता है प्रदूषण का।
ये अब पॉल्यूटेंट एक वर्ड आता है, पॉल्यूटेंट या प्रदूषक किसको है? पॉल्यूटेंट या प्रदूषक किसको कहते हैं? इंसान के द्वारा बनाया हुआ, इंसान ने जिसे बनाया, इस्तेमाल के बाद फेंक दिया गया पदार्थ पॉल्यूटेंट या प्रदूषक कहलाता है। जैसे हमने लोगों ने क्या बनाया, वैज्ञानिकों ने मोबाइल बनाया। जब मोबाइल का यूज खत्म हो जाता है तो उसे हम लोग फेंक देते हैं, या प्लास्टिक का यूज करते हैं फिर उसे फेंक देते हैं, तो वो क्या कहलाता है? वही पॉल्यूटेंट होता है। जब उसका यूज नहीं रहता है, मनुष्य के द्वारा बनाए गए चीज़ों का जब यूज में नहीं रहता है और उसे जब हम लोग फेंक देते हैं तो उसे पॉल्यूटेंट या प्रदूषक कहते हैं, जो कि प्रदूषण को फैलाने में मुख्य भूमिका निभाता है। कुदरत के जरिए बनाई हुई चीज़ों के रिमेन्स को जब इंसान के द्वारा बनाई हुई चीज़ों के रिमेन्स में मिला दिया जाता है तो दूषित पदार्थ बनता है। यानी प्रकृति से छेड़छाड़ जब किया जाता है तो वहाँ पे क्या बनता है? दूषित पदार्थ, और वही पॉल्यूटेंट कहलाता है। अब देखेंगे पर्यावरण प्रदूषण कितने प्रकार का होता है। अगर पर्यावरण प्रदूषण को देखें तो पर्यावरण प्रदूषण जो मुख्य रूप से वो चार प्रकार के होते हैं। पर्यावरण प्रदूषण मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं। वो चार कौन-कौन से प्रदूषण होते हैं इसको देख लेते हैं। वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण और भूमि प्रदूषण। ये पर्यावरण प्रदूषण के चार प्रकार हैं। अब वायु प्रदूषण क्या है, इसके कारण क्या है और वायु प्रदूषण के स्रोत, तीन सेगमेंट में हम लोग हर एक Pollution को देखेंगे। वायु प्रदूषण में सबसे पहले परिभाषा क्या है, कारण क्या है और इसका वायु प्रदूषण का स्रोत क्या है, क्यों ये Pollution होता है। वायु Pollution यानी हवा में, वायु Pollution है यानी हवा में अनवांटेड, जो कि नहीं चाहता, अनवांटेड गैसेस, डस्ट, धूलकण और पार्टिकल जब मिल जाते हैं तो क्या होता है, ह्यूमन और नेचर दोनों के लिए खतरा का वजह बन गए। हवा का अवांछित रूप से दूषित होना वायु Pollution है। हवा का अवांछित रूप से दूषित होना ही हमारा वायु Pollution है, जिसको नहीं चाहते हैं, अनवांटेड यानी बिना चाहते हुए अगर कुछ हवा में मिल जाता है और हवा का बैलेंस को गड़बड़ कर देता है, उसे ही हम लोग एयर Pollution या वायु Pollution कहते हैं। हवा में ऐसे एलिमेंट्स का प्रेजेंस जो ह्यूमन और एनिमल के सेहत के लिए नुकसानदायक हो। हवा में कुछ ऐसे तत्व मिल जाते हैं जो मनुष्य के लिए और जानवरों के लिए, उनके सेहत के लिए नुकसानदायक होता है, तो इसे ही एयर पॉल्यूटेंट कहते हैं। यानी जो चीज़ मिलकर हवा में उसे पॉल्यूटेड बनाती है, उन चीज़ों को एयर पॉल्यूटेंट कहते हैं। यह स्थिति एयर Pollution कहलाती है और जो स्थिति पैदा करती है ये पॉल्यूटेंट मिलकर उसे ही एयर Pollution कहा जाता है। अब वायु प्रदूषण के कारण, इसके मुख्य कारण क्या है? तो सबसे पहला कारण है व्हीकल से निकलने निकलने वाला धुआं। यानी जब व्हीकल से धुआं निकलता है गाड़ियों से धुआं निकलता है तो वो सबसे बड़ा कारण है। इसके बाद कारखानों से निकलने वाला धुआं, व्हीकल से फिर कारखानों में जो निर्माण कार्य होते हैं वहाँ से धुआं निकलता है और केमिकल्स निकलता है, तो वो भी बहुत बड़ा कारण है। इसी प्रकार न्यूक्लियर प्लांट्स, न्यूक्लियर प्लांट्स जो है वहाँ से निकलने वाला गैस और डस्ट भी एयर Pollution का बहुत बड़ा कारण है। वॉल्केनिक इरप्शन, ज्वालामुखी विस्फोट, और जब ज्वालामुखी विस्फोट होता है तो उससे भी Pollution होता है। इसी प्रकार ऑयल रिफाइनरी, जो तेल के कारखाने हैं वहाँ से भी धुआं निकलता है, उस धुआं से भी एयर Pollution होता है। इसी प्रकार कोयलों के जलने और जंगलों में पेड़ों के जलने से भी धुआं निकलता है और वो भी एयर Pollution का बहुत बड़ा कारण है। इसी प्रकार हमारे घरों, कार्यालयों में लगे हुए एयर कंडीशनर, जो एसी लगाते हैं हम लोग, इससे निकलने वाला सीएफसी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन वातावरण को प्रदूषित करता है। यानी एसी जो हम लोग चलाते हैं वह वातावरण के लिए बहुत ही हानिकारक होता है, क्योंकि उससे क्लोरोफ्लोरोकार्बन निकलता है और यह क्या करता है, हमारे लिए जीवन रक्षक का काम करने वाला ओजोन लेयर में, ओजोन परत के लेयर में छेद करता है। और ओजोन परत हम लोग जानते हैं कि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, वह अल्ट्रावायलेट रेज को रोकती है, जबकि एसी वगैरह ज़्यादा यूज करने के कारण, एयर कंडीशनर यूज करने के कारण वहाँ से निकलने वाला सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन लेयर को नष्ट कर रही है और यह भी एयर Pollution का बहुत बड़ा कारण है। अब इसका स्रोत क्या है? वायु प्रदूषण जो होता है मुख्य रूप से किन किन गैसों के कारण होता है उसे हम लोग देखेंगे। सबसे बड़ा जो कारण होता है कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड सबसे बड़ा स्रोत है। इसके बाद कार्बन मोनोऑक्साइड है, सल्फर ऑक्साइड, इसी प्रकार हाइड्रोकार्बन, नाइट्रोजन ऑक्साइड, ये सभी एयर Pollution के स्रोत हैं। एयर Pollution यही, यही गैस, ये गैस जब हवा में मिल जाती है अनवांटेड तरीके से और हवा के जो बैलेंस है एयर का उसको गड़बड़ कर देती है, तो इसे ही कह सकते हैं एयर Pollution के, एयर जो Pollution होता है उसके मुख्य पॉल्यूटेंट है ये सारे, ये सारे उसके पॉल्यूटेंट हैं। वायु प्रदूषण का क्या दुष्प्रभाव होता है, क्या उसका हानि होता है, इसे हम लोग देखेंगे। वायु प्रदूषण का दुष्प्रभाव, सबसे पहला दुष्प्रभाव होता है हवा में अनवांटेड गैसों के उपस्थिति से मनुष्य, पक्षियों और पशुओं को गंभीर प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। इसके वजह से कुछ बीमारियाँ जैसे कि दमा, दमा हो जाता है, सर्दी खांसी, अंधापन, सुनने की शक्ति का कमजोर होना, स्किन डिजीज आदि होता है। क्या क्या समस्या होता है? दमा हो जाता है, अस्थमा जिसको बोलते हैं, सर्दी खांसी होता है, अंधापन आ जाता है आंखों में, सुनने का शक्ति कमजोर हो जाता है और कुछ स्किन डिजीज भी हो सकता है। वायु प्रदूषण से सर्दियों में कोहरा छाया होता है।
जब ज़्यादा कोहरा छाने लगता है सर्दियों के दिन में, इसके कारण प्राकृतिक दृश्यता में कमी आती है, नहीं आगे नहीं दिखता, विजिबिलिटी कम हो जाती है, इससे आंखों में जलन भी होती है, यानी आंखों में भी समस्याएं आने लगती हैं। वायु Pollution की वजह से ही पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। सूरज से आने वाली गर्मी हमारे पर्यावरण में कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड का इफेक्ट कम नहीं होने देता। यानी हमारे जो पृथ्वी में जो वायुमंडल है वहाँ पर किसकी मात्रा बढ़ जाती है? Carbon dioxide, methane, nitrous oxide का प्रभाव बढ़ जाता है, जो कि हम लोगों के लिए जीवन के लिए नुकसानदेह होता है। एयर पॉल्यूटेड एरिया में जब बारिश होती है, इसी प्रकार जब पोल्यू-, जहाँ Pollution है, एयर Pollution ज़्यादा है, वहाँ जब बारिश होता है तो वहाँ पे क्या होता है? एसिड रेन, अम्ल वर्षा होती है। अम्ल वर्षा क्यों होती है? वहाँ पे गैसों के कारण, पॉल्यूटेंट गैस वहाँ पे मिलती है और उसके कारण वो पानी के साथ मिलकर एसिड का रूप धारण कर लेती है और वो जब अम्लीय वर्षा होती है फसलों को काफ़ी नुकसान होता है, ये इसका दुष्प्रभाव होता है। इसी प्रकार हम लोग देख रहे हैं सीएफसी के कारण ओजोन लेयर पृथ्वी के चारों तरफ एक प्रोटेक्टिव लेयर है जो सूरज से आने वाले हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज से हमें बचाती है। लेकिन ग्रीन हाउस गैसेस यानी CO2 के वजह से ओजोन लेयर घटती जा रही है, ओजोन लेयर में छेद हो जा रहा है और उसका जो अल्ट्रावायलेट रेज है वो धरती पर कहीं-कहीं पर पड़ने लगा है, जो कि स्किन डिजीज या स्किन कैंसर का एक बहुत बड़ा कारण बनने वाला है। वायु Pollution की वजह से ही स्किन कैंसर का खतरा ज़्यादा हो गया है, ये भी इसका बहुत बड़ा इफेक्ट है, दुष्प्रभाव है। इसी प्रकार देखेंगे हम लोग जल प्रदूषण क्या है, जल प्रदूषण किसे कहते हैं, इसके कारण क्या है और इसके स्रोत क्या है। जल प्रदूषण का सामान्य सा मतलब है जैसे उसमें हवा में वायु प्रदूषण में हम लोग देखें कि हवा में जब अनवांटेड चीज़ें शामिल हो जाती हैं और वो हवा जब सांस लेने के योग्य नहीं रहती है, वो प्रदूषित हो जाती है, उसे हम लोग वायु प्रदूषण कहते थे। इसी प्रकार जब जल में अनवांटेड और जानलेवा तत्व मिल जाते हैं और जल में उसकी मौजूदगी पाई जाती है तो पानी क्या होता है, गंदा हो जाता है, जिससे वह पानी पीने के लायक नहीं रहता। इसे ही हम लोग इस स्थिति को जल प्रदूषण कहते हैं। अब देखेंगे जल प्रदूषण के कारण क्या है। तो जल प्रदूषण के कारण सबसे पहला जो कारण है मनुष्य का मल, मनुष्य का जो मल है उसका नदियों, नहरों और तालाबों में विसर्जित करना, बहा देना। दूसरा है अलग-अलग फैक्ट्रियों का गंदा पानी, फैक्ट्रियों से भी जो गंदा पानी निकलता है और कचरा नदियों, नहरों और तालाबों में विसर्जित कर देना। बहुत सारे फैक्ट्री से जो निकलते हैं गंदा पानी उसे इन नदियों या तालाबों में डाल दिया जाता है, जिसके कारण वहाँ के पानी प्रदूषित हो जाती है, जल प्रदूषण हो, प्रदूषित हो जाता है।
किसी प्रकार खेती के काम में इस्तेमाल होने वाला जहरा, जहरीला केमिकल और खाद, अधिक उर्वरक का जब इस्तेमाल किया जाता है या कीटनाशकों से बचाने के लिए कुछ केमिकल्स डाले जाते हैं तो वहाँ से भी जल प्रदूषण होता है इन केमिकल्स और इन खाद के कारण, उर्वरक के कारण। गंदे पानी का नदियों और नहरों में छोड़ा जाना, बिल्कुल नदी और नहरों में जब गंदा पानी छोड़ा जाता है ये भी Pollution का एक बहुत बड़ा कारण होता है। इसी प्रकार कीटनाशक का छिड़काव, जब हम लोग फसलों को बचाने के लिए डीडीटी, बीएचसी जैसे कीटनाशक का छिड़काव करते हैं, इससे भी पानी में क्या होता है, गंदगी आ जाती है केमिकल के कारण और जल प्रदूषित हो जाती है और वह जानवरों और मछलियों को नुकसान पहुंचाता है। और एक तरह से जो फूड चेन है, हम लोग फूड चेन को पढ़ चुके हैं, वो फूड चेन प्रभावित हो जाता है। जो सम, जो जलीय जीव जंतु है उसकी मृत्यु हो जाती है क्योंकि उसे सही मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। इसी प्रकार कुआँ से निकालते वक्त कच्चे पेट्रोल का समुद्र में मिल जाना, जब कुआँ से कच्चा पेट्रोल निकाला जाता है तो बहुत सारे समुद्र में कभी-कभी वो मिल जाता है, इससे भी समुद्र का जल प्रदूषित हो जाता है। इसी प्रकार सैनिटेशन और सेवर का अच्छा इंतजाम ना होना, यानी उचित जल प्रबंधन प्रणाली का ना होना भी जल प्रदूषण का एक बहुत बड़ा कारण है। इसके साथ ही पारंपरिक जो हमारा रीति रिवाज है, इसके चलते नदियों में क्या करते हैं, कचरा, मानव शव और घरों में उपयोग की जाने वाले हर घरेलू वस्तु को विसर्जन करना, ये हम लोग करते हैं। घर से जो कचरा निकला या कभी-कभी जो लोग मर जाते हैं उसे भी नदियों में बहा दिया जाता है। शव अगर अधजला रह जाता है तो कुछ शव का हम लोग नदी में विसर्जित कर देते हैं, इससे भी हमारा जल प्रदूषित होता है। इसी प्रकार अगर जल प्रदूषण के स्रोत को देखें तो जल प्रदूषण का जो स्रोत है सबसे बड़ा स्रोत है सीवेज। अधिकतर सीवेज आप देखेंगे इंडिया में, उसे जाके नहरों में या किसी नदियों में या समुद्र में या तालाब में जाकर मिला दिया जाता है। ये सीवेज जो है, नालियाँ जो है, जल प्रदूषण का बहुत बड़ा कारण है। दूसरा एग्रीकल्चर Pollution, जब कीटनाशकों और उर्वरकों का इस्तेमाल करते हैं खेती में तो उससे भी हमारा Pollution होता है, जल प्रदूषण। इसी प्रकार ऑयल प्रदूषण, जैसे कि समुद्री मार्ग मार्ग से हमारा इंडिया में लाया जाता है जल को, पेट्रोल हो, डीजल हो, पेट्रोलियम को, तो वो भी जब किसी तरह गिर जाता है या मिल जाता है तो वहाँ पे ऑयल जब पानी में मिल जाता है तो उससे हमारा जल प्रदूषित हो जाता है। इसी प्रकार radio active substance, radio active substance भी सबसे बड़ा कारण है। इसी प्रकार रिवर डंपिंग, रिवर में बहुत सारे चीज़ों को फेंकने से, मेरीन डंपिंग से भी प्रदूषण फैलता है, जल प्रदूषण। अब जल प्रदूषण का दुष्प्रभाव क्या होता है, हम लोग जानते हैं हमारे सेहत के लिए जल कितना ज़रूरी है और हमारे शरीर का सेवेंटी परसेंट तो जल ही है, इसलिए जल हमारे शरीर को बहुत प्रभावित करता है। अब देखते हैं जल प्रदूषण का क्या-क्या दुष्प्रभाव होता है। जल यानी जल Pollution से मनुष्य, मनुष्य, पशुओं और पक्षियों के सेहत में खतरा पैदा होता है और बहुत तरह का बीमारी होता है दूषित जल पीने से। टाइफाइड होता है, हैजा होता है, गैस्ट्रिक होता है, पीलिया होता है। आपसे पूछा जाएगा टाइफाइड किस वजह से होता है, तो दूषित जल पीने से, हैजा दूषित जल पीने से, गैस्ट्रिक दूषित जल से और पीलिया वो भी दूषित जल से होता है। ये सारा बीमारी आपको हो सकता है अगर आप दूषित या प्रदूषित जल पीते हैं। पीने के पानी में क्या होता है, कमी हो जाता है, यानी पानी पीने लायक नहीं होता है, क्योंकि नदियों, नहरों, तालाबों, यहाँ तक कि ज़मीन का अंदर का पानी भी गंदा हो जाता है। इन प्रदूषण के कारण आजकल स्थिति ऐसा हो गया, बोरिंग से भी जो पानी निकलता है भूमिगत जल से, वो भी प्रदूषित हो चुका है। इसके अलावे दूषित पानी से खेतों में सिंचाई करने पर, जब ये दूषित जल से खेतों में सिंचाई करते हैं तो पौधों में दूषित तत्व चले जाते हैं, पौधा में भी दूषित तत्व चला जाता है। इससे फलों को खाने की वजह से खतरनाक बीमारियां पैदा होती हैं। यानी अगर वो दूषित जगह में उसे रोपा गया है, वहाँ दूषित जल, प्रदूषित जल को सिंचाई में उपयोग किया गया है, तो वैसे पौधे में जब फल लगेंगे और उस फल को कोई अगर खाएगा या कोई सब्जी को उसका खाएगा तो उस व्यक्ति को भी खतरनाक बीमारी होगा। और वही हो रहा है आजकल। इसी प्रकार कह सकते हैं इंसानों के जरिए भूमि का कचरा नदियों में डाल दिया जाता है। इंसान हम लोगों के द्वारा कचरा नदियों में हम लोग डाल देते हैं, जिससे नदियां भी समुद्र में अपना गंदा पानी मिलाकर उसको लगातार गंदा कर रही है। नदियां तो गंदी हो ही रही है, इसके अलावा अधिकतर नदियां जो समुद्र में जाके मिलती हैं वहाँ समुद्र के जल को भी गंदा कर देती हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म पानी में घुले भी ऑक्सीजन को अपने अंदर एब्जॉर्ब करके इस्तेमाल में लाते हैं। जब दूषित चीज़ों को जल में मिलाया जाता है तो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो पानी में घुले ऑक्सीजन को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे पानी में जो जीव रहते हैं उसके लिए ऑक्सीजन की मात्रा में कमी हो जाती है। ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, जिसके वजह से जीव जंतुओं की मृत्यु होने लगती है, क्योंकि वो सांस नहीं ले पाते हैं, श्वसन प्रक्रिया उसकी बाधित होती है, अंततः वो मर जाते हैं। इसी प्रकार औद्योगिक प्रक्रियाओं में पैदा होने वाले केमिकल सब्सटेंस जैसे क्लोरीन, क्लोरीन हो गया, अमोनिया, हाइड्रोजन सल्फाइड, निकेल इत्यादि टॉक्सिक पदार्थ, ये सब कैसे पदार्थ है? टॉक्सिक पदार्थ पानी में मिलते हैं और यह पानी के द्वारा या पानी में रहने वाली मछलियों को खाने के द्वारा हमारे शरीर में पहुंचने से कई प्रकार की गंभीर बीमारियां पैदा होती हैं, जिसकी वजह से अंधापन, सांस लेने में दिक्कत और हमारे बदन के हिस्सों में लकवा मार देना इत्यादि सब होता है। ये सब होता है दूषित जल के कारण। अगर यह पानी नियमित रूप से नहाने और कपड़ा धोने में इस्तेमाल किया जाए, इसकी वजह से स्किन डिजीज भी आपको हो सकता है। तो जल प्रदूषण के क्या दुष्प्रभाव होते हैं इसे हम लोग देख रहे थे। अब देखते हैं ध्वनि प्रदूषण क्या है और इसकी और इसके कारण क्या है, इनके स्रोत क्या है।
तो बेकाबू बहुत ज़्यादा और नाकाबिले बर्दाश्त शोर को ध्वनि प्रदूषण कहते हैं। ध्वनि प्रदूषण की तीव्रता को डेसिबल यूनिट में मेजर किया जाता है। ध्वनि प्रदूषण की तीव्रता को किससे नापते हैं? डेसिबल से। हमारे कानों के लिए जो डेसिबल है वो 60 डेसिबल तक का साउंड मान्य है, यानी 60 डेसिबल से हम अगर कम को सुनेंगे तो वो भी हमें अच्छे सुनाई नहीं देगा, और 60 डेसिबल से ज़्यादा सुनेंगे तो समझ जाइए कि ध्वनि प्रदूषित है और आपको कान से संबंधित बहुत तरह की बीमारियाँ हो सकती हैं। तो ध्वनि प्रदूषण की तीव्रता को किससे नापते हैं? डेसिबल से। और मनुष्य के लिए कितना डेसिबल होना चाहिए? न्यूनतम 60 डेसिबल। और ध्वनि प्रदूषण के कारण क्या है उसको देखते हैं, कारण इसका स्रोत क्या है। ध्वनि प्रदूषण का जो सबसे पहला कारण है अनकंट्रोल्ड व्हीकल के विस्तार से उसके इंजन और हॉर्न, व्हीकल के इंजन और हॉर्न के कारण। दूसरा, जनरेटर और डीजल पंप से निकलने वाले ध्वनि के कारण। इंडस्ट्रियल एरिया में ऊंची आवाज़ के पावर सायरन के कारण, मशीनों से होने वाले शोर की वजह से। इसी प्रकार शहरों गांवों में कोई पर्व त्यौहार में या पॉलिटिकल पार्टियों में, चुनावी रैली में लाउड स्पीकर से निकलने वाला बहुत ज़्यादा शोर। आजकल तो डीजे भी बजता है तो डीजे भी इसी में आता है, एयर जो हमारा साउंड पोल्यूशन है उसको बढ़ाने में। एरोप्लेन और जेट प्लेन, एरोप्लेन और जेट प्लेन से निकलने वाला बहुत ज़्यादा शोर भी ध्वनि प्रदूषण का एक बहुत बड़ा कारण है। ध्वनि प्रदूषण के स्रोत क्या है? मुख्य इसके स्रोतों को देखा जाए तो ट्रैफिक नॉइज, ट्रैफिक में भीड़ लगता है और सभी लोग हॉर्न बजाते हैं एक साथ, वहाँ पे ध्वनि प्रदूषण होता है उसके कारण। एयर ट्रैफिक नॉइज, हवा में भी आजकल ट्रैफिक लगता है। इसी पर कंस्ट्रक्टिव साइट, जहाँ कोई काम होता है उसकी वजह से भी ध्वनि प्रदूषण होता है। जैसे कि आप हमारे वीडियो में सुन पा रहे होंगे, बगल में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, इसके कारण मुझे ज़ोर से बोलना पड़ रहा है और हो सकता है आपको भी कुछ समस्याएं होगी आज, क्योंकि बगल में कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है। मैं चाहूँगा आप इसे मैनेज करके वीडियो को देखें, कोई दिक्कत नहीं है, ये सब चलते रहता है तो, लेकिन हमें अपनी पढ़ाई को रोकना नहीं है। आज थोड़ी समस्या होगी कि हियरिंग में, क्योंकि बगल में कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है। और ये भी हमारा एक ध्वनि प्रदूषण का सीधा साधा और एकदम बिल्कुल लाइव प्रत्यक्ष उदाहरण है। कैटरिंग एंड नाइट लाइफ, अभी हम लोग का क्या हो गया है, नाइट लाइफ चलता है, रात में देर देर तक पार्टियां होती है, इससे भी हमारा साउंड पोल्यूशन हो रहा है। लाउड म्यूजिक, ज़ोर ज़ोर से गाना सुनना, ये भी साउंड पोल्यूशन का कारण है। इसी प्रकार इंडस्ट्रियल एक्टिविटी, इंडस्ट्री में कुछ ऐसे ऐसे मशीन है जिसकी जिससे कि बहुत ज़ोर का आवाज़ निकलता है जब वो मशीन चलती है, यानी इंडस्ट्रियल एक्टिविटी के कारण भी साउंड पोल्यूशन होता है। अब साउंड पोल्यूशन का क्या दुष्प्रभाव होता है? साउंड पोल्यूशन से लगता होगा कि कुछ हानि नहीं होता है, लेकिन नहीं, इससे बहुत हानियाँ होती है। देखिए, ध्वनि पोल्यूशन की वजह से सुनने की शक्ति कमज़ोर होती है, आप अगर लगातार हाई वॉल्यूम को सुनेंगे तो आपको सुनने की शक्ति कमज़ोर हो जाएगी। इसी प्रकार आपको सिर दर्द होगा, चिड़चिड़ापन लगेगा। ये सारा ध्वनि प्रदूषण के कारण होता है। ध्वनि प्रदूषण के से हमें एक बहुत ही खतरनाक होता है हार्ट बीट रेट बढ़ जाना। ध्वनि जब बहुत ज़्यादा उसकी तीव्रता बढ़ जाएगी तो हार्ट बीट रेट बढ़ जाएगा। इसी, इसके साथ हाई ब्लड प्रेशर आपको हो सकता है। अधिक देर तक आप पोल्यूटेड साउंड को सुनते हैं, बहुत जोर का साउंड को सुनते हैं, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम भी आपको हो सकता है। अगर साउंड Pollution के कारण, ध्वनि प्रदूषण के कारण हार्ट बीट का रेट बढ़ जाएगा, हाई ब्लड प्रेशर बन जाएगा और साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम भी आपको हो सकता है। छोटे बच्चों के सेहत पर भी ध्वनि प्रदूषण का बुरा असर पड़ता है। इससे कई तरह के फिजिकल डिफॉर्मिटी पैदा होता है। फिजिकल डिफॉर्मिटी पैदा हो जाता है बच्चों में ध्वनि प्रदूषण के कारण। इसी प्रकार गैस्ट्रिक, गैस्ट्रिक अल्सर, दमा जैसी बीमारियां और थकान, थकान भी ध्वनि प्रदूषण के कारण पैदा होता है। गैस्ट्रिक अल्सर, दमा जैसी बीमारियां भी ध्वनि प्रदूषण के कारण ही होता है। अब है कि भूमि प्रदूषण, हम लोग देखेंगे भूमि प्रदूषण क्या है, इसकी परिभाषा को जानेंगे, इसका कारण क्या है और इसके मुख्य स्रोत क्या है। जिस प्रकार हम लोग देखें कि जल प्रदूषण, जल में जब अवांछित पदार्थ मिल जाता है तो वो जल प्रदूषण हो गया। उसी प्रकार भूमि प्रदूषण का मतलब है जमीन पर, जमीन पर यानी भूमि पर अनवांटेड, न चाहते हुए अनयूजेबल, जिसका कि यूज नहीं हो सकता है, टॉक्सिक पदार्थ का विसर्जित करना। जब हम भूमि में अनवांटेड, अनयूजेबल और टॉक्सिक सब्सटेंस को जमीन में दे देते हैं, उसे विसर्जित कर देते हैं, फेंक देते हैं या खुला या गाड़ देते हैं, इस वजह से मिट्टी का जो है ना डिग्रेडेशन, मिट्टी का डिग्रेडेशन गड़बड़ हो जाता है, इससे उसकी क्वालिटी घट जाती है। मिट्टी का जो क्वालिटी होना चाहिए वो घट जाती है। लोगों का मिट्टी तरफ, मिट्टी की तरफ बढ़ती लापरवाही की वजह से भूमि Pollution तेज़ी से बढ़ रहा है। और ये जो Pollution है इस पर लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं, लोग लापरवाह हैं, इस कारण ये भूमि प्रदूषण काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। हम लोग देखेंगे इसके कारण क्या है, भूमि प्रदूषण के कारण और भूमि प्रदूषण के स्रोत, दोनों को हम लोग देखेंगे। तो कारणों में देखें तो सबसे पहला कारण है खेती में जो आजकल करते हैं फर्टिलाइजर्स, केमिकल्स और पेस्टिसाइड्स का ज़्यादा इस्तेमाल। खेती में लोग फर्टिलाइजर, केमिकल और पेस्टिसाइड्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं और इसके इस्तेमाल के कारण क्या होता है, भूमि हमारा प्रदूषित होते जा रही है।
इसी प्रकार फैक्ट्रियों और खानों से निकलने वाला ठोस कचरा, फैक्ट्री और खान से जो ठोस कचरा निकलता है उसे भी हम लोग ज़मीन में गाड़ देते हैं, यह भी भूमि प्रदूषण का एक बहुत बड़ा कारण है। इसी प्रकार चीनी और कागज़ मिलों से निकलने वाले पदार्थों का विसर्जन जिसको मिट्टी एब्जॉर्ब नहीं कर पाती, चीनी और कागज़ मिलों से भी जो अपशिष्ट निकलते हैं और जिसे मिट्टी एब्जॉर्ब नहीं कर पाती, तो वो ऐसे पदार्थ क्या करते हैं, भूमि को प्रदूषित करते हैं। प्लास्टिक की थैलियों का ज़्यादा इस्तेमाल जो ज़मीन में दब कर भी नहीं गलती, प्लास्टिक की जो थैलियाँ हैं इसका ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है और ये ज़मीन के अंदर इसे दबा देने से भी ये गलती नहीं है, वह भी भूमि प्रदूषण का एक बड़ा कारण है। इसलिए प्लास्टिक पे जितना जल्द हो सके बैन से लगा देना चाहिए सरकार को। अभी बैन लगाया गया लेकिन इसका कोई इम्पैक्ट देखा नहीं जा रहा है। इसी प्रकार घर, होटल और फैक्ट्री के के बचे हुए पदार्थों का विसर्जन, जिसमें कपड़े, लकड़ी, धातु, कांच इत्यादि, प्लास्टिक इत्यादि सब होते हैं, ये सब भी प्रदूषण फैलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसका स्रोत क्या होता है? भूमि प्रदूषण का जो मेन स्रोत है, इसके स्रोत को देखें तो माइनिंग एक्टिविटी, जो खनन का कार्य होता है, वह भूमि प्रदूषण को फैलाने में सबसे बड़ा योगदान देता है खनन कार्य को। इसी पर एग्रीकल्चर एक्टिविटी, एग्रीकल्चर में वो अधिक उर्वरक कीटनाशक का प्रयोग, कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटी, कहीं निर्माण कार्य होता है वो भी, न्यूक्लियर यानी नाभिकीय वेस्ट, जो न्यूक्लियर वेस्ट होते हैं, जो न्यूक्लियर अपशिष्ट होते हैं, उसको भी ज़मीन के अंदर गाड़ कर रखा जाता है, पता है। तो ज़मीन के अंदर जब इसे गाड़ा जाता है न्यूक्लियर वेस्ट को, तो ये भी सॉइल Pollution या भूमि प्रदूषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने लगते हैं। Over crowded landfill, over crowded landfill और इंडस्ट्रियलाइजेशन, बहुत ज़्यादा औद्योगिकरण, औद्योगिकरण हो रहा है, जिसके कारण भी हमारा भूमि प्रदूषण बढ़ रहा है, क्योंकि नए नए एरिया में नए नए तरीके से जो उद्योग धंधे स्थापित किए जा रहे हैं। अब भूमि प्रदूषण का दुष्प्रभाव क्या होता है, इसको देखेंगे, इससे इसका क्या क्या दुष्प्रभाव होता है। भूमि के प्रदूषित हो जाने से अब क्या हो गया, खेती लायक भूमि की कमी हो गई है। जो इस भूमि से खेती की जा सकती है वैसे भूमि बहुत कम बची हुई है, सब प्रदूषित हो गए, जिसके कारण वहाँ पर फसल का उत्पादन नहीं होता है। लैंडस्लाइड, भूमि प्रदूषण के कारण लैंडस्लाइड की घटनाएँ बढ़ रही है और उस लैंडस्लाइड से बहुत ज़्यादा जान माल को नुकसान पहुँच रहा है। इसके साथ ही फूड सोर्स जो होता है, खाने का जो स्रोत होता है कि गंदा होने की वजह से सेहत के लिए नुकसानदायक है, सेहत के लिए भी यह नुकसानदेह होता है, क्योंकि जब भूमि ही गंदा है, ज़मीन ही गंदा है, तो वहाँ जो पौधे होंगे वह भी उसका कुछ न कुछ अंश को अपने अंतर्गत कर लेंगे और इसलिए वहाँ पर जो भी फल या सब्जियाँ होंगी वह सेहत के लिए नुकसानदायक होगी। इसी प्रकार पानी और हवा Pollution में वृद्धि, जल और हवा के प्रदूषण में भी इसके कारण वृद्धि हो रही है, क्योंकि जब भूमि में भूमि प्रदूषित रहेगी, वहाँ से जो भी निकलेंगे पौधे या पेड़ पौधे, फसल, सब्जी, तो वो भी उस तरीके से नहीं हो पाएगा। यानी क्या होगा, उनका, उनके अनुसार जो क्या करते हैं हम लोग, हाँ, पेड़ पौधे वातावरण को प्यूरिफायर के तरह कार्य करते हैं, उसे शुद्ध करते हैं। और जब वही अशुद्ध रहेंगे, उनका कंडीशन ही खराब रहेगा, तो वो क्या करेंगे, Pollution को ख़त्म करने में अपना योगदान नहीं दे पाएंगे और इससे पानी और हवा का भी Pollution बढ़ जाएगा सिर्फ भूमि प्रदूषण के कारण। तो अभी हम लोग देख रहे थे प्रदूषण क्या है, प्रदूषण के कितने प्रकार हैं, सभी प्रकारों को हम लोगों ने देख लिया, उसके क्या दुष्प्रभाव हैं, इन सब चीज़ों के बारे में भी देख लिया। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहेगा। और इसी तरह आप अगर UGC Net/Jrf paper 1 की तैयारी करना चाहते हैं, पेपर 1 की तैयारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल 5 P M every day evening 5 P M को हमारे channel Exam Fighter No 1 पर वीडियो अपलोड कर दी जा रही है और आप इसके माध्यम से अपनी तैयारी को शानदार बना सकते हैं। बस आपको करना क्या है, हमारे channel Exam Fighter No 1 को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मैं प्रतिदिन जब 5 बजे वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आराम से अपने घर बैठे तैयारी कर सकते हैं। Thank you for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1.